सो Purvanchal expressway Ready हो चुका है। ये मैं कहूँगा बहुत अच्छी न्यूज़ है कंट्री की डेवलपमेंट के लिए, उत्तर प्रदेश की डेवलपमेंट के लिए। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल है, PM Modi inaugurates Purvanchal Expressway in Uttar Pradesh after landing on its air strip in a IAF plane. C one thirty Hercules विमान से यहाँ पर लैंडिंग करी गई। ये भी दिखाया गया कि कल को इमरजेंसी के सिचुएशन में हम इस एक्सप्रेसवे को इस्तेमाल कर सकते हैं इंडियन Air Force के प्लेन्स को लैंड करने के लिए भी। यहाँ पे आप देख पाओगे बाय the way ये फोटो है इस एक्सप्रेसवे की। वैसे एक्सप्रेसवे बहुत लंबा है, 341 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे है ये। बस इसकी कुछ एक इमेजेस हैं। और ये एक्सप्रेसवे बना है at a massive cost of around 22,500 crore rupees. और ये जोड़ेगा प्राइमरली लखनऊ को ऑल टुगेदर गाजीपुर से। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये उत्तर प्रदेश का मैप है आपके सामने। ये यहाँ पर लखनऊ कैपिटल ऑफ उत्तर प्रदेश, लखनऊ से लेकर यहाँ पर गाजीपुर जो है ये जो एरिया है ये अब प्रॉपरली कनेक्ट हो चुका है थ्रू Purvanchal Expressway. और वैसे आप अगर देखें तो उत्तर प्रदेश में बहुत से एक्सप्रेसवेज हैं जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, काफ़ी बन भी चुके हैं। और बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्द पूरा Uttar Pradesh in its entire length ये कनेक्टेड होगा एक्सप्रेसवे से। और रिसेंटली इसलिए आपने ऐसे आर्टिकल भी देखे होंगे, ये for example Times of India का आर्टिकल है कि कैसे उत्तर प्रदेश बन गया देश का एक्सप्रेसवे कैपिटल। और ध्यान रखिएगा यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ एक्सप्रेसवे की, हाईवे की बात नहीं कर रहे। एक्सप्रेसवे हाईवे में फर्क होता है। अभी भी मैं देखता हूँ कि कई आर्टिकल्स में कैजुअली लिख देते हैं कि पूर्वांचल हाईवे बन गया है, जबकि एक्सप्रेसवे देखो इंडिया में जो भी सड़कें बनती है उसमें सबसे ज़्यादा बेहतरीन क्लास होती है एक एक्सप्रेसवे की। आप एक्सप्रेसवे पे गाड़ी चलाएंगे you will notice the difference. Overall आसपास जो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, जिस स्पीड से गाड़ियां जा रही होंगी एक्सप्रेसवे में, ये ऑल टुगेदर डिफरेंट होता है। और एक्सप्रेसवे बनाए जाते हैं लॉन्ग टर्म के लिए कि 50-100 साल तक ये टिके रहेंगे। और स्पीड की वैसे अगर हम बात करें तो अभी के लिए हमारे देश में रूल ये कहते हैं कि नेशनल हाईवे पर जो मैक्सिमम स्पीड लिमिट है ये है 100 किलोमीटर पर आवर, और जो एक्सप्रेसवे है वहां पर मैक्सिमम स्पीड होती है 120 किलोमीटर पर आवर, जो इंडिया में काफ़ी अजीब सा सिस्टम है। दुनिया में आप अगर देखोगे तो एक्सप्रेसवे चाहे चाइना में बनता है, यूरोप में बनता है, जब भी बनाया जाता है वो कहते हैं कि 140 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे यहाँ पे आप चला सकते हैं। इंडिया में रूल अभी के लिए डिफरेंट है। गडकरी जी ने रिसेंटली यहाँ पर यह कहा है कि एक्सप्रेसवे की जो स्पीड लिमिट है इसको बढ़ाने के लिए एक लॉ पास करेंगे। जो स्पीड लिमिट है इसको 140 तक हम लाना चाहते हैं ताकि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को हम मीट कर पाए, नहीं तो फायदा नहीं है, क्योंकि एक्सप्रेसवे बनाए इसलिए जाते हैं कि बहुत ज़्यादा हाई स्पीड से आप यहाँ पे गुजार सकते हैं, ट्रक्स कोई भी व्हीकल हो यहाँ पे आप गुजार सकते हैं। इससे ओवरऑल जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है ये जल्दी होती है और पूरे रीजन को फायदा मिलता है। इसलिए देखा गया है कि जहां भी एक्सप्रेसवेज बने हैं इन द पास्ट, रीजन में आसपास डेवलपमेंट अपने आप हुई है। और चाइना की तरक्की का राज भी बताया जाता है कि एक्सप्रेसवे ही है। चाइना में आज के समय आप अगर देखो तो 1,30,000 किलोमीटर से भी लंबा इनका नेटवर्क है एक्सप्रेसवे का।
हम लोग अभी आसपास भी नहीं है, हमारा अभी साठ हज़ार किलोमीटर भी नहीं हुआ, अभी टाइम लगेगा, मगर बहुत से प्रोजेक्ट्स हमारे अंडर कंस्ट्रक्शन है। उम्मीद यहाँ पर यह है कि 2023-24 के आसपास तक हम काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट करेंगे और एक्सप्रेसवे को देखकर जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं वो भी काफ़ी आकर्षित फील करेगी भारत में आने के लिए, क्योंकि उनको ये पता होगा कि कल को माल अगर ट्रांसपोर्ट करना है विद इन इंडिया तो वो करना काफ़ी आसान होगा। और उत्तर प्रदेश का जो Purvanchal Expressway है ये बनाया किसने है, क्या इसको बनाया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने? तो इसका आंसर है नहीं, इसको बनाया है UPIDA ने। ये है Uttar Pradesh expressway industrial development authority. इन लोगों ने स्टेटमेंट अभी रिसेंटली ये भी दी है कि उत्तर प्रदेश बहुत ही जल्द बन जाएगा देश का पहला राज्य जहां पर एक्सप्रेसवे स्ट्रेच कर रही होगी अक्रॉस इट्स इंटायर लेंथ। और बिल्कुल होगा भी यही। उत्तर प्रदेश में जितने एक्सप्रेसवे बन रहे हैं, जिस क्वालिटी के एक्सप्रेसवेज बन रहे हैं, वो कहीं भी नहीं बन रहे। और ये एक्सप्रेसवे बताया जा रहा है कि रीढ़ की हड्डी बनेंगे उत्तर प्रदेश की। They will become the economic backbone of Uttar Pradesh. अब यहाँ पर आप पूछोगे ठीक है इकोनॉमिक बैकबोन अच्छी बात है, मगर इंडियन Air Force के प्लेन आप इकोनॉमिक बैकबोन पे क्यों लैंड करोगे, ये क्या यहाँ पे तर्क है? देखिए पहली बात तो ऐसा नहीं है कि पूरे Purvanchal Expressway में कहीं भी आप प्लेन लैंड कर सकते हैं। प्लेन लैंड करने के लिए स्पेसिफिकली एक 3.2 किलोमीटर लंबी एयर स्ट्रिप बनाई गई है एट द सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट. ठीक है, यहाँ पे आप अगर देखोगे ये सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश का, लखनऊ और गाजीपुर के बीच में आपको मिलेगा ये। तो यहाँ पर बिल्ड करी गई है 3.2 किलोमीटर लंबी एयर स्ट्रिप जिस पर कल को कोई भी एयरक्राफ्ट इमरजेंसी लैंडिंग कर सकता है। ये देखिए ऐसा तो नहीं है कि रेगुलर बेसिस पे इसको हम यूज़ करेंगे, मगर कल को मान लो अगर वॉर स्टार्ट होती है, कॉन्फ्लिक्ट होती है, तो उस केस में मान लो कि हमको सोल्जर्स ट्रांसपोर्ट करने हैं सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट से उत्तराखंड में या फिर सिक्किम में या फिर कहीं भी और राजस्थान पंजाब में, तो ये हम कर पाएंगे बहुत ही आसानी से। और इसलिए पीएम ऑफ इंडिया भी जब इनॉग्रेशन करने के लिए पहुंचे Purvanchal Expressway का, तब इन्होंने यहाँ पर लैंडिंग करी है एक C one thirty J super Hercules plane से। ये हमने परचेज किया है फ्रॉम यूएसए। आज के समय आप कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट विमान में इससे ज़्यादा एडवांस ट्रांसपोर्ट विमान दुनिया में शायद आपको ना मिले। ना एक तो जो सुपर हरक्यूलिस भारी भरकम प्लेन है ये तो हमने यहाँ पर लैंड किया ही, उसके अलावा तीस और जो हमारे फाइटर जेट्स हैं, फॉर एग्जाम्पल मिराज 2000, सुखोई, जैगुआर और इवन एक और जो हमारा ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है जो हमने परचेज किया था फ्रॉम यूएसएसआर AN-32, इन सब ने भी यहाँ पर लैंड किया है। और इनके ऑपरेशन को कहा गया है यहाँ पर टच एंड गो ऑपरेशन, मतलब कि आपको बस यहाँ पर एयर स्ट्रिप पर लैंड करना है, लैंडिंग करते ही वापस टेक ऑफ करना है। बेसिकली यहाँ पे आपको बस डेमोन्स्ट्रेट करना है कि इस एयर स्ट्रिप पर लैंडिंग करना और टेक ऑफ करना कितना आसान है। और ओवरऑल ये एक्सप्रेसवे बहुत ही इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश के लॉन्ग टर्म गोल के लिए। आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने रिसेंटली यहाँ पर यह कहा था कि सिर्फ यूपी को ही बना देंगे बहुत ही जल्द वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी। और इस जर्नी में जो ये एक्सप्रेसवेज हैं ये प्ले करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल, क्योंकि अगर हम बात करें Purvanchal Expressway की तो इससे ओवरऑल लखनऊ और गाजीपुर के बीच में जो ट्रैवलिंग टाइम था ये अब छः घंटे से घट के हो चुका है 3.5 आवर्स। और अभी आने वाले दिनों में और भी प्रोजेक्ट्स इनॉग्रेट होंगे। एक तो 19 नवंबर को भूमि पूजन होगा भारत डायनामिक्स की मिसाइल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का। इसकी कॉस्ट है 400 करोड़ रुपए और ये पार्ट है उत्तर प्रदेश डिफेंस कॉरिडोर का। उसके अलावा 25 नवंबर को फाउंडेशन स्टोन ले किया जाएगा of the Jewar international airport. और इन सब प्रोजेक्ट्स की पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस भी है। आपको पता होगा कि यूपी के इलेक्शन आ रहे हैं 2022 में, तो अभी के लिए जो यहाँ पर सरकार है वो उम्मीद कर रही है कि इन प्रोजेक्ट से काफी इनको पॉजिटिव बूस्ट मिलेगा आने वाले इलेक्शंस में। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि कल आखिरी दिन है Unacademy की सेल का। कल के बाद प्राइसेस फिर से बढ़ जाएंगे, तो आपके पास अभी टाइम है, you can purchase the Unacademy UPSC course. सीधा जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक, आप खरीद पाएंगे ये यूनिक कॉम्बो पैकेज जिसके अंदर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल, जी हाँ ऑप्शनल भी, of your choice, history, political science, जो भी यहाँ पे आपको चूज करना है आप चूज कर सकते हैं and you can start preparing for these examinations. मगर जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं ये अभी पे करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे अभी मैसिव डिस्काउंट चल रहा है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 and the prices shall fall. ये अभी स्पेशल डिस्काउंट के अंदर प्राइसेस काफी हद तक कम है। The discount will end on seventeenth of November. तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं ये courses, now is the great time. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you.